हेलो फ्रेंड वेलकम टू कम्पीटर लर्निंग चैनल और यूट्यूब आज की वीडियो में हम सेखेंगे टेली प्रैम अकाउंटिंग सोप्वेर में आप स्टोक आइटम को किस तरह से तियार कर सकते हैं और तियार करते हैं आपको की चीजों का ध्यार में रखना होता है तो दियरफेंड इस وीडियो को इंट तक अप पूरा देखें ताकि आप सही तरीके से स्टोक आइटम बनाना सीख सके तो यह स्टार्ट करते हैं तो डिएफेंट सबसे पहले आपको क्या करना है टेली प्रैम अकाउंटिंग सब्सक्राइब करना है उपन करने के बाद आप जिस कंपनी के अंदर भी इस्टोक आइटम ग्रेट करना चाहते हैं वह कंपनी आप पहले से सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको गेड़ टेली की स्कृरियर में रहते होग गर्जाते में सबसे फर्स्ट ओप्षन जो आपको डिखाए देता है उसको सेलेक्ट करते हूं इंटर प्रेस करना है उसके बाद आपको इंव Boxер सेक्शन के अंदर आपको इंटर कworkers सेलेक्ट करना थे इन-प्रे कर रहा हूं ठीक है उसके बाद अलाइस का मतलब होता है अदगार इस प्रोड़क को किसी ओ नाम से भी जाना जाता है यानि कूप नाम ठीक है तो आप वह यहां पर टाइप कर सकते हैं उसके अलाव अगर आप चाहते डियर फेंड के प्रोड़क की कुछ एडिशनल इंफोमे करदेगे ठीक है उसके बाद इस कि कि एक शक्राव प्रोड़क की यहां पर आप mint के अदर प्रोपर शो में तो यह आ पर जो है यहां पर जो है इसका डिस्क्रिप्शन दे रेते हैं ठीक है तो आपको यहां पर जो है description टाइप कर देना है उसके बाद आपको इंटरप्रेस करना है और यहां पर under में आपको group select करना होता है ठीक है आप देखेंगे यहां पर primary रहता है पर आप चाहें तो group जो है तयार भी कर सकते हैं अगर आपने नहीं बना रखा है तो group क्या होता है different जो product होता है उसका कई बाद brand name या company name भी होता है ठीक है तो आप तयार करना चाहते हैं तो आपको create option पर interface करना है और यहां पर जो है आपको जो group name तयार कर लेना है तो जो group है इसका apple है ठीक है उसके बाद under हमें primary ही रखना है ठीक है बागी किसी भी option को हमें कुछ भी change नहीं करना है और उसके बाद हम unit पर आ जाएंगे तो unit भी सबसे important है different क्योंकि बहुत से user अगर यहां पर unit select नहीं करेंगे तो क्या होगा कि जब आप voucher entry पास करेंगे तो आप जो है उसमें quantity input नहीं कर पाएंगे ठीक है तो इस पे especially आपको धिहान रखना है ठीक है अगर आपने unit नहीं तयार कर रखी तो आपको create option दिखाए देता है उस पर आपको इंटर प्रेस करना है और यहां पर आपको unit तयार कर लेना है क्योंकि हमारा जो product है वह number of quantity मे यहां पर zero रहेगा ठीक है और उसके बाद हम accept करा देंगे ठीक है उसके बाद GST अप्ले के विटी में आपको yes करना है ठीक है और यहां पर hsn ssc detail यहां पर आप specify detail दे सकते हैं ठीक है यानि आपको product का hsn code अगर आपको पता है तो आपको यहां पर डाल देना है ठीक है उसक आपको taxable type के अंदर taxable लेना है ठीक है उसके बाद आपको जितना percent लगता है इस product के आपर वो tax rate आपको यहां पर डाल देना है ठीक है उसके बाद type of supply में आपको good select करना है ठीक है उसके बाद यहां पर आपसे पुछेगा rate of duty तो यहां पर आपको कुछ भी input नहीं करना है और इंटर देते वे आपको क्या करना है एप सेप्ट कर लेना है उसके अलावा अगर डियर फिंट आपने पहले से stock item बना रखा और आप उसमें modify करना चाहते तो आपको क्या करना होगा आपको सबसे पहले stock item creation screen से बाहर निकलना होगा इसके लिए आपको अपने keyboard से escape की का use करना होगा और आप gateway की screen मा जाएंगे उसके बाद आपको क्या करना है आपको master में elder option दिखा है देता है इस option को आपको select करते वे इंटर प्रेस करना है इसके बाद आपको inventory master section के अंदर आपको stock item select करना है उसके बाद जिस item के भी अंदर आप modify करना चाहते वो आप item select कर ठीक है for example के लिए samsung galaxy flip 5 में आपको मान लीजिए modify करना है तो आप इस पर interface कर देंगे उसके बाद जो भी information आपको update करना आप यहां से कर सकते हैं उसके अलावा डियापेंड अगर आप किसी भी product को delete भी करना चाहते तो इसी screen में रहते वह आपको अपने keyboard से एल्टर के साथ डी प्रेस करना होगा जिससे क्या होगा आपके सामने delete option आज आएगा ठीक है उसके बाद आपने keyboard से आपको y प्रेस करना है जिससे क्या होगा वह product आपका delete हो जाएगा तो इस तरह से dear friend आप जो है teleprime के अंदर stock item बना भी सकते हैं delete भी कर सकते हैं और modify भी कर सकते हैं तो dear friend भी stock item को सही तरीके से बनाना सिख सकें और dear friend आप अब महारी चैनल पर फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं और आभी तक आपने हमारे computer learning चैनल को सब्सक्राइब नहीं कया तो अफ्ली ज़रू सब्सक्राइब कर लिजे ताके आने वाली और भी advanced वीडियो से आप advanced optional features सिख सके thank you for watching computer learning channel on youtube